दोस्तों GST में बहुत बड़ी अपडेट और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि अब आप Credit card से भी GST का पेमेंट कर सकते हैं। अब आसानी से आप Credit card से GST का पेमेंट कर पाएंगे। इनकम टैक्स में ये काफ़ी टाइम पहले ये फैसिलिटी आ गई थी, लेकिन GST में अभी ये फैसिलिटी आई है। तो मैंने सोचा पहले आपके साथ Share करता हूँ कैसे Credit card से पेमेंट किया जाता है GST पोर्टल पर। तो कैसे पेमेंट करना है, क्रिएट चालान पर जाएंगे हम। GST थ्री बी अभी तो फाइल नहीं होनी। आपको बताऊंगे कि आप अपना Credit card से कैसे पेमेंट कर सकते हैं। आपको एनी अदर पेमेंट पर सिलेक्ट करना है और आगे इसको प्रोसीड कर देना है। यहाँ पे मैं हंड्रेड रुपीज़ का एक चालान बना लेता हूँ। तो यहाँ हंड्रेड रुपये में टाइप करता हूँ और ई पेमेंट पर क्लिक करेंगे, जनरेट चालान पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर देखते हैं तो हमको ये कि यहाँ पर नया ऑप्शन मिल जाएगा, प्रेफर बैंक और नेट बैंकिंग पहले से था, क्रेडिट Debit card यूज ये आपको नया ऑप्शन मिलता है। अगर आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है, नेट बैंकिंग से पैसा नहीं है, Credit card की लिमिट बची है पचास हज़ार रुपये या चालीस हज़ार रुपये, तो आप वहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। क्रेडिट Debit पर क्लिक करेंगे। ये कोटक महिंद्रा बैंक ये प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म अपना प्रोवाइड करता है, इसके मदद से आप कर सकते हो। किसी भी Credit card से कर सकते हो, ऐसा नहीं कि इसी का आपको Credit card चाहिए। I agree पे क्लिक करेंगे। उसके बाद टर्म ऑफ कंडीशन रीड करना तो रीड करो, उसको सबमिट करोगे। उसके बाद अब बैंक पेमेंट पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा I am understood. यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी देनी है, GST इनवॉइस चाहिए तो यहाँ पर आप टिक करेंगे। यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल देनी पड़ेगी, कस्टमर नेम, ईमेल एड्रेस और GST नंबर और पिन कोड। जब आप Credit card का कभी यूज़ करते हैं तो आपको मालूम है कि उसमें ट्रांजेक्शन भी चार्जेस भी कटते हैं, एक परसेंट या दो परसेंट तो हो सकता है कि आपका यहाँ पर चार्ज किया जाए, तो उस पर GST लगता है। उस GST का अगर आपको इनपुट चाहिए तो यहाँ आपको अपना नेम देना पड़ेगा, GST नंबर देना पड़ेगा, ईमेल देनी पड़ेगी। उसके बाद हमको प्रोसीड कर देना है। सारी डिटेल डालने के बाद हम प्रोसीड कर देंगे। अगर आप स्किप करना चाहते हो तो आप यहाँ से स्किप भी कर सकते हो। ये देख लिए आप, ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है स्किप का, तो अगर आप स्किप करना चाहते हो यहाँ से स्किप कर सकते हो। हमने सभी डिटेल डाल दी है, अब यहाँ पर हम प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों फिर Credit card नंबर डालना है, एक्सपायरी डेट डालनी है और नेम डालना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको बताना चाहूँगा। तो मैंने यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ का चालान बनाया था और हंड्रेड रुपीज़ का चालान बनाने के बाद आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पर पॉइंट सेवन एट पैसा यानी कुछ चार्जेज यहाँ पर मेरा कट रहा है। दोस्तों ज़्यादा नहीं है बट कुछ चार्जेज यहाँ पर ज़रूर कट रहा है, तो इसका पॉइंट सेवन एट चार्जेस बनता है, जो भी बने। बट मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ओटीपी डाल के एक बार इसको प्रोसीड करता हूँ एंड सबमिट कर देते हैं। तो दोस्तों पेमेंट यहाँ पर हमारी सक्सेसफुली हो गई है। ये तो एक अपडेट हो गई, समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इजीली मेरे पोर्टल पर ये हंड्रेड रुपीज़ आ गया। यहाँ पे क्लिक करके मैं कैश लेजर देखूंगा तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ कैश में मेरा आ गया। दोबारा से डैशबोर्ड पे जाएंगे, फिर ये चीज़ आपने समझ ली Credit card वाली। अभी आपके लिए एक गुड न्यूज़ और है दोस्तों, आपने समझ लिया कि Credit card से कैसे पेमेंट करनी है। एक और इम्पोर्टेंट अपडेट और देखो, Credit card से तो पेमेंट हो गई, उसका चार्ज भी थोड़ा बहुत कटेगा, आपका कुछ चार्ज भी कटेगा, आपको उसको माइंड में ज़रूर रखना है। अगर आप यहाँ पर ई पेमेंट करोगे थ्रू तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी यूपीआई, जो यूपीआई फैसिलिटी होती है वो बहुत जल्दी ही आने वाली है। तो आपका सिरदर्द ख़त्म हो जाएगा कि नेट बैंकिंग में जाकर ऐसे पेमेंट जमा करो। तो अब यूपीआई फैसिलिटी भी आने वाली है, आप डायरेक्ट यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। तो Credit card की फैसिलिटी तो हम लोगों के लिए आ चुकी है, अभी यूपीआई की फैसिलिटी भी आने वाली है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में ज़रूर आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक और Share ज़रूर करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना।